मान लेते हैं कि आप भाग देना चाहते हैं या डिवाइड करना चाहते हैं 5600 को 8 से। अब आपका मन कर रहा होगा कि इसके लिए हम इसे कुछ इस तरीके से लिख लें और अपना भाग देना शुरू कर दें। ये बिल्कुल सही है, इसमें कोई गड़बड़ी नहीं है। लेकिन मैं यहाँ पर एक दूसरे तरीके के बारे में बात करना चाहती हूँ जिसकी मदद से आपको जो ये चीज़ है ये मन में ही करनी आ जाए। आपको यहाँ ना तो पेन की ज़रूरत पड़े ना पेपर की ज़रूरत पड़े। तो अब ऐसा हम कैसे करेंगे? तो इसे करने के लिए जो सबसे अहम बात है वो यहाँ पर ये समझना है कि ये जो छप्पन सौ है ये दरअसल छप्पन गुणे एक सौ के बराबर होता है। इसे हम छप्पन सौ ही तो बोलते हैं, यानी कि हम दरअसल यहाँ पर इस छप्पन सौ को हमें भाग देना है या डिवाइड करना है आठ से। तो इस चीज़ को मैं थोड़ा और साफ कर देती हूँ। आप देख सकते हैं कि 5600 में हमारे पास यहाँ पर दो शून्य हैं और यहाँ पर भी हमारे पास दो शून्य हैं, यानी कि छप्पन सौ या फिर छप्पन गुणे एक सौ, ये दोनों एक ही बातें हैं। और जब आप इस चीज़ को इस तरीके से लिखते हैं तो आप कह सकते हैं कि यहाँ पे तो मैं बड़ी आसानी से क्रम बदल सकता हूँ। यहाँ पर हम इन संख्याओं का जो ऑर्डर है वो बदल सकते हैं, यानी कि हम छप्पन को सौ से गुणा करने के बाद आठ से भाग देने के बजाय यहाँ पर हम पहले छप्पन को भाग दे सकते हैं आठ से और फिर इस पूरी चीज़ का गुणा सौ में कर सकते हैं। यानी कि ये बराबर होगा, अगर हम पहले इसको मैं लिख देती हूँ, अगर हम पहले छप्पन को भाग दे देते हैं आठ से, यहाँ अगर हम छप्पन का आठ से भाग दे दें और फिर इस चीज़ को अगर हम गुणा कर दें, अगर हम इसका गुणा सौ में कर दें तो, तो अब मैंने ऐसा क्यों किया? ये तो जाहिर सी बात है कि छप्पन को अगर हम आठ से भाग देते हैं तो हमें कितना मिलता है? हमें पता है कि आठ सत्ते छप्पन होता है, यानी कि छप्पन को अगर हम आठ से भाग देते हैं तो हमें मिलता है सात। और अब क्योंकि हमें ये पता चल गया है, हमें बस बाकी रह गया है यहाँ पर गुणा करना, और सात गुणे सौ, ये तो बड़ा आसान है, ये तो हमें पता है कि सात गुणे सौ बराबर होता है, ये बराबर है सात सौ के। तो चलिए कुछ और ऐसे भाग करते हैं जहाँ पे आपका मन तो करेगा एक बार के लिए कि हम कुछ ऐसा करें और अपना कलम और पेपर पे ये सवाल बनाएं, लेकिन अगर आप थोड़ा सा सोचेंगे इस बारे में तो आप बड़ी आसानी से उन नंबर्स को, उन संख्याओं को तोड़ पाएंगे और उन्हें मन में ही कर पाएंगे। तो चलिए अब हम 846 को, तो चलिए अब हम लोग आठ सौ छियालीस, आठ सौ छियालीस इसे भाग देते हैं, इसे डिवाइड करते हैं दो से। तो अब इसके लिए भी हम सोच सकते हैं कि हम 846 को किस तरीके से तोड़ सकते हैं। तो 846 को मैं लिख सकती हूँ आठ सौ, आठ सौ प्लस चालीस, आठ सौ प्लस चालीस प्लस छः, ये कुल 846 के ही बराबर है।
और फिर हम इस पूरी चीज़ को दो से भाग दे सकते हैं। आप देख सकते हैं कि ये जो आठ था, ये सौ या हंड्रेड्स के स्थान पर था तो ये हो गया 800 के बराबर। ये चार है दहाई या टेंस की प्लेस पर तो ये हो गया 40 और ये छः वंस या इकाई की प्लेस पर है तो ये छः ही रहता है। और 800 प्लस 40 प्लस छः ये कुल मिलाकर 846 के बराबर हो जाते हैं। यानी कि यहाँ पर ये दोनों चीज़ें, ये और ये बराबर ही हैं आपस में। तो अब हमें इसका भाग देना है दो से। तो इसके लिए हम दो को बांट सकते हैं अपने इस भाग पर। अब इस तरीके से बांटने पे हमें क्या मदद मिलती है? तो अब हम यहाँ पर इन सभी को अलग-अलग से दो से भाग दे सकते हैं। जैसा कि आप गुणन में करते हैं, जहाँ की गुणन में हम वितरण गुणधर्म या डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करते हैं, वैसे ही हम भाग में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब हम इन सभी को अलग-अलग से दो से भाग देते हैं। तो पहले हम 800 को भाग देंगे, हम इसका भाग देंगे दो से, फिर इसके बाद हम 40 का भाग देंगे दो से, फिर हम 40 डिवाइड बाई टू करेंगे और फिर हम 6 को दो से भाग देंगे या फिर 6 डिवाइडेड बाई टू करेंगे। और ऐसा करने के बाद हम फिर जो हमें कुछ मिलेगा उसे आपस में जोड़ देंगे। तो यहाँ पर चलिए करते हैं और देखते हैं कि हमें क्या मिलता है। मैं यहाँ पे अपने ब्रैकेट्स या कोष्ठक लगा देती हूँ ताकि कि कोई हमें कंफ्यूजन ना हो। चलिए अब करते हैं। 800 बटा दो ये कितना होता है? 800 को दो से भाग देने का मतलब है कि हमें 800 को आधा आधा तोड़ना है। तो 800 का आधा ये 400 के बराबर होता है। इसी तरीके से 40 का आधा होता है 20 के बराबर और 6 का आधा होता है 3 के बराबर। और फिर अगर हम इन सभी को आपस में जोड़ दें, अगर हम 420 और 3 को आपस में जोड़ दें तो हमें मिलता है 423, जो कि दरअसल 846 बटा दो के ही बराबर होता है। तो आप मुझसे कहेंगे कि सुप्रिया, तुमने तो कहा था कि मुझे पेन और पेपर का इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, फिर तुम इतना क्यों लिख रही हो? तो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। यहाँ पर मैंने इतना कुछ इसलिए लिखा है ताकि शुरू-शुरू में आपको ये समझ आ सके, लेकिन जैसे-जैसे आप इसकी खूब सारी प्रैक्टिस करेंगे इसे आप मन में कर लेंगे। यहाँ पर हम इसे सीधे-सीधे भी कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर हम इतना कुछ लिखने के बजाय यहाँ पे कह सकते हैं कि 846 को 2 से भाग देने का मतलब है कि यहाँ पर हमारा ये जो 800 है इसे हम 2 से भाग दे रहे हैं, तो 800 बटा दो होता है 400 के बराबर। फिर ये जो 40 है इसे हम भाग दे रहे हैं 2 से, जो कि 2 के बराबर, माफ कीजिएगा 20 के बराबर होता है।
और ये जो छः है इकाई के स्थान पर, इसे दो से भाग देने का मतलब है कि छः बटा दो यानी कि तीन के बराबर होता है, यानी कि आठ सौ छियालीस बटा दो ये सीधे सीधे चार सौ तेईस के बराबर होता है। और यहाँ पर हमने यही तो किया है, हमने यहाँ पर अपने हर एक स्थानीय मान या फिर प्लेस वैल्यू के हिसाब से इस 846 को लिख लिया है और फिर इन सभी को बारी बारी से हमने दो से भाग करके अपना ये जो जवाब है ये निकाल लिया है। और जब आप इस तरीके से इसे करते हैं तो भी आप दरअसल यही कर रहे होते हैं, आप हर एक अंक में दो से भाग देते हैं जैसा कि हमने यहाँ पर किया। तो चलिए अब इस चीज को पक्का करने के लिए एक आखिरी सवाल और कर लेते हैं। तो अब मान लेते हैं कि हम भाग देना चाहते हैं नौ सौ तिरसठ। अब मैं ले लेती हूँ नौ सौ तिरसठ और इसे मुझे भाग देना है, इससे मैं भाग देना चाहती हूँ नौ से। तो अब ये कितना होगा? तो आपको इसे देखते ही लग रहा होगा कि नौ सौ तिरसठ के कुछ हिस्से तो हैं जो मुझे पता है नौ से भाग देने पर कितने होते हैं, लेकिन इसे पूरा पूरा मैं कैसे करूं? तो इसके लिए चलिए फिर से हम इस संख्या को नौ सौ तिरसठ को तोड़ लेते हैं। तो नौ सौ तिरसठ में हमारे पास है यहाँ पर हंड्रेड्स या फिर सौ के स्थान पर नौ, यानी कि हमारे पास है कुल नौ सौ। और यहाँ पर ये जो तिरसठ है इसे हमें तोड़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमें पता है कि तिरसठ तो नौ से सीधे सीधे भाग दिया जा सकता है। हमें पता है कि नौ सते तिरसठ होता है। तो यहाँ पर तिरसठ को मैं तोड़ूंगी नहीं, मैं तिरसठ को ऐसे ही लिख लूंगी। और फिर इस पूरी चीज को हम भाग दे देंगे, इसे हम डिवाइड कर देंगे नाइन से। और जैसा कि हमने यहाँ पर देखा था कि हम डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी या बंटन गुणधर्म का इस्तेमाल कर सकते हैं नौ को इस भाग पर बांटने के लिए। इसका मतलब कि हम यहाँ हर एक चीज को पहले नौ से अलग-अलग भाग दे देंगे और फिर जो कुछ भी हमें मिलेगा उसे आपस में जोड़ देंगे। तो यहाँ पर हमें पहले नौ सौ को नौ से भाग देना होगा, उसके बाद हम तिरसठ का भाग देंगे नौ में और जो कुछ भी हमें मिलेगा उसे हम आपस में यहाँ जोड़ देंगे। तो नौ सौ बटा नौ, ये तो हमें पता होता है कि नौ सौ में नौ जाता है सौ बार, यानी कि नौ सौ डिवाइडेड बाय नाइन ये हंड्रेड के बराबर होता है। इसी तरीके से अभी हमने देखा कि नौ सते तिरसठ होता है, यानी कि सिक्सटी थ्री डिवाइडेड बाय नाइन या तिरसठ बटा नौ ये होता है सात के बराबर। तो नौ सौ तिरसठ बटा नौ ये बराबर होता है एक सौ सात के। और आप इस चीज को यहाँ से देखकर भी कह सकते थे, यहाँ आप कह सकते थे कि मेरे पास कुल नौ सौ हैं तो नौ सौ बटा नौ होता है सौ और तिरसठ बटा नौ होता है सात, तो कुल हो गया मेरे पास एक सौ सात। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये सब कुछ करने में काफी मजा आया होगा और ये सारी चीजें काफी काम भी आती हैं। जब आप कहीं बाहर खाने जाते हैं और आपको अपना जो बिल है वो बांटना होता है आपस में, या फिर आपको कहीं पर कुछ बिल चुकाना होता है, तो फिर आपको ये जो ये सब जो कैलकुलेशंस हैं ये मन में करने होते हैं और आप बिना पेपर और पेन के भी ये सारी चीजें कर सकते हैं।